मेरा आके सर फिर से अपने क्लास में आप सबका स्वागत करता हूँ आज मैं आप रहों को बताऊँगा इंग्लीज टांसलेशन इसमें कॉजटिव वर्ण यानि प्रेनार्थ क्रिया के बारे में बताऊँगा जिसमें आप किसी को प्रेना देते भी पाये जाएंगे तो इसमें आप हिंदी से इंग्लीज कैसे बनाएंगे उसके बारे में बता रहा हूँ जैसे देखें वो मुझे हसाता है यानि किसी के द्वारा काम करवाया जाता है इसे करते हैं कॉजटिव वर्ण तो इसको कैसे बनाएंगे तो देखें यहां इसका टेंस के है वो मुझे हसाता है यह प्रजेंट टेंस में है तो इसको पहले सब्जेक्ट यानि ही और हसाता है तो करवाया जाता है इसके लिए मेक्स का प्रियूग क्या जाता है प्रजेंट टेंस है तो मेक्स या मेक का य आए जाएगा, तो he makes और यहाँ object आएगा, किसको हसाए जाता है, मुझे, तो he makes me love तो that means इस तरह का कोई भी sentence हो तो आप इस तरह इसको translate कर सकते हैं बोल सकते हैं, he makes me love हाना, अब देखें मैंने तुम्हें हसाया, यानि मैं किसी को हसाया मेरे द्वारा काम किया गया है तो that means, यह past tense है तो मैंने यानि I लिखेंगे और यहाँ past tense है, इसलिए makes, जो है, made में use हो जाएगा, मने change हो जाएगा I made, you love ठीक है, इस तरह बनाएगे, तो यह past tense हो गया, यह present tense हो गया वो एक घर बनवाएगा देखिए, बनवाएगा, यह future tense है तो he will make a house he will make a house यहाँ, सेल विल के द्वारा बनाएगा जाएगा, ठीक है देखिए, अगर पैसी बाइस में हो तो कैसे बनाएगे जैसे राम को रुलाया गया तो that means, इसमें helping word का use होगा, है ना, जैसे इसमार्य वाजवर का use होगा, उसके बाद पिर यह जो है, past tense में use होगा, made का use होगा राम को रुलाया गया तो यह से बनाएगा, राम राम वाज made to weep राम को रुलाया गया, तो राम वाज made to weep, वहाँ फिप्त देखिए, लड़कों से काम करवाया गया, यहाँ इंफिटिव आ जाएगा, तो इस तरह जब पेशी वाज में हो, तो helping work के साथ made का यूज होगा और यहाँ पर इंफिटिव आ जाएगा, इस तरह आप इस तरह के हिंदी सेंदेंस को इंग्लिस में आस नहीं अच्छा लगा तब प्लीज मेरे चनल को सब्सक्राइब केजिए, लाइक केजिए, आपने दोस्तों में शेर केजिए, थैंक यू वेरी मच्छ